हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ का Social Science का जो आप लोगों का एग्जाम होने वाला है उसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, आप लोगों का सोलह तारीख को Social Science का एग्जाम होगा। इसके पहले हमने objective डाल दिया, अभी सब्जेक्टिव है, सब्जेक्टिव को पढ़ेंगे पढ़ेंगे हम लोग और इसको समझेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, शुरू से लेकर अंत तक बने रहना है। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर चला जाए। तो चलिए सबसे पहला सवाल को देखते हैं, क्या है कि मुद्रा की परिभाषा क्या है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग जो है सिर्फ Weekly Test को टारगेट ना किया करो, कम से कम आप लोग जो है ऐसा पढ़ो कि आप लोगों के फाइनल एग्जाम में भी काम आए। देखिए, मुद्रा पैसा या धन के उस रूप को कहते हैं। कितना सिंपल लैंग्वेज में आपके क्वेश्चन बैंक में आपको दिया गया है, देख लीजिए। मुद्रा जो होता है पैसा या धन, जो आपके पॉकेट में पैसा होता है ना, उसी को कह रहा है। पैसा या धन के उस रूप को कहते हैं जिससे दैनिक जीवन में, दैनिक मतलब डेली जीवन, दिनचर्या, ठीक है, जो आप लोग डेली उठते हो, सोते हो, डेली फिर उठते हो, फिर सोते हो, ये इसी को डेली जीवन कहते हैं। क्रय मतलब खरीदना और विक्रय मतलब बेचना होता है। यानी अपने दैनिक जीवन में आप सुबह उठे गए, भैया एक टूथपेस्ट देना, आपने टूथपेस्ट ले लिया, ठीक है, और आपका बिजनेस है किताब कॉपी बेचने का। फिर आप अपने दुकान पे गए, वहाँ पे एक बंदा आया, आपसे कॉपी खरीदा, आपको दस रुपया दिया। तो कहीं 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 ना कहीं आप खरीद भी रहे हो, कहीं ना कहीं आप बेच भी रहे हो, तो क्रय और विक्रय कर रहे हो आप। इसमें सिक्के और कागज़ के नोट दोनों आते हैं, इसमें सिक्के और कागज़ के नोट दोनों आते हैं, आपको पता है, ठीक है। आप इसको अपने लैंग्वेज में, खुद के लैंग्वेज में बनाने का कोशिश किया करो, ठीक है, तो आप लोग रटने से बच जाओगे। अगला सवाल देखिए क्या है हमारा क्वेश्चन नंबर दो में कह रहा है ऋण से आप क्या समझते हैं। आसान भाषा में ऋण का अर्थ होता है साख या कर्ज। सिंपल सा बात है, कर्ज। ऋण का मतलब क्या होता है, कर्ज, है ना, जो कुछ शर्तों पर ज़रूरतमंद लोगों को दिया जाता है। शर्त क्या होता है कि छः महीने के लिए दे रहे हैं और इतना परसेंट ब्याज आपसे लेंगे। ब्याज क्या होता है, कुछ बढ़ाकर रकम लिया जाता है, यानी आपके ऊपर वो एहसान नहीं कर रहा है। आप सोच रहे हो कि आपको कोई ऋण दे दिया तो आपके ऊपर एहसान किया, ऐसा नहीं है। वो आपको जितना पैसा दिया, आपको सौ रुपया अगर आपको दे रहा है तो आपसे वापस वो एक सौ दस रुपये लेगा अगले महीना। तो ये उसका ऋण मतलब कि उस पर कुछ शर्त लगा देगा वो, ठीक है, ताकि वह अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति कर सके। कौन? आसान भाषा में ऋण का अर्थ होता है साख या कर्ज जो कुछ शर्तों पर जरूरतमंद लोगों को दिया जाता है ताकि वह अपनी आवश्यकताओं को पूरा कर सके। अब मान लीजिए कि आपको एक लैपटॉप खरीदना है, आपको पचास हज़ार रुपये की आवश्यकता है, लेकिन आपके पास तीस हज़ार रुपया है और लेकिन आप ले नहीं पा रहे हो, तो ऋण पर आप ले सकते हो बीस हज़ार रुपया। ऋण पर आप क्या लेते हो, बीस हज़ार रुपया ले सकते हो। आपको वो कहेगा ठीक है, छः महीने के बाद हमको आप बाईस हज़ार रुपया लौटा दीजिएगा। तो एक शर्त लगा दिया तो उस कंपनी को भी फ़ायदा हो गया और आपको भी फ़ायदा हो गया, है ना। तो ये इसका आंसर हो गया। इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो करना है कर लीजिए। अगला सवाल है वस्तु विनिमय क्या है। जब चीज़ों को लेन देन बिना मुद्रा के प्रयोग से आपस में ही हो जाता है तो ऐसी व्यवस्था को वस्तु विनिमय कहते हैं।
सिंपल सा लैंग्वेज में समझिए, वस्तुओं के आदान प्रदान को वस्तु विनिमय कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे वस्तु रखा है, वस्तु का मतलब क्या, सामान। अब मेरे पास एक मोबाइल फ़ोन है, ठीक है, छोटा वाला एक मोबाइल फ़ोन है, मतलब मान के चलो मेरे पास एक बड़ा वाला मोबाइल फ़ोन है, बात समझ में आया कि नहीं। एक बड़ा सा स्मार्टफोन है और मुझे लेना है एक छोटा सा स्मार्टफोन जो न्यू है। तो दुकानदार कहेगा ये बड़ा वाला जो पुराना वाला है ये आप दे दो, इसके बदले में हम छोटा वाला स्मार्ट मोबाइल फ़ोन आपको हम दे देंगे नया में। तो वो पुराना लिया बड़ा में और छोटा दिया नया में, ठीक है, बात समझ में आ गया। तो ये हो गया वस्तु का विनिमय, अदला बदली, ठीक है, बात समझ में आया। अब कोई कोई क्या करेगा, क्या किसी के पास मान के चलो कि एक गौट है, एक बकरी है, वो बकरी दे करके उससे दस बोरा अनाज ले सकता है या पाँच बोरा अनाज ले सकता है। तो पहले ज़माने में ऐसा होता था और ऐसा देखा जाता था, ठीक है। अगला सवाल देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर चार में आपसे कह रहा है साख से आप क्या समझते हो। तो साख एक ऐसा समझौता है जिसके तहत ऋणदाता उधारकर्ता को धनराशि, वस्तु एवं सेवाएं इस आश्वासन पर उधार देता है कि वह भविष्य में उसका भुगतान कर देगा, ठीक है, बात समझ में आया कि नहीं। साख एक ऐसा समझौता है, साख से आप क्या समझते हैं, एक समझौता है, एक एग्रीमेंट है, एक पेपर बनता है जिसके तहत ऋणदाता उधारकर्ता को धनराशि, वस्तु एवं सेवाएं इस आश्वासन पर उधार देता है कि वह भविष्य में उसका भुगतान कर देगा। बात समझ में आया। यानी एक एग्रीमेंट बनता है, इस एग्रीमेंट के आधार पर वो उसको कर्ज देता है और उसको विश्वास होता है कि इस एग्रीमेंट के आधार पर वो पैसा उसको वापस कर देगा, ठीक है ना। चेक से आप क्या समझते हो? तो चेक एक ऐसा कागज़ होता है जो जमाकर्ता के खाते से चेक पर किसी अन्य व्यक्ति को एक विशेष रकम भुगतान करने का आदेश देता है। यानी अगर आपके पास चेक है, मान के चलिए आपके पास चेक है और वो चेक साइन करके आपने हमको दे दिया, तो आपके खाते से पैसा मुझे भुगतान करने का बैंक को आपने आदेश दे दिया। बात समझ में आया? मेरा चेक है, मान लो मान लो ये मेरा चेक है jacpur का, मैंने इस पर साइन करके आपको दे दिया आपके नाम से, तो मैंने अपने बैंक को इजाज़त दे दिया कि मेरे खाते में से पैसा काट करके आपके खाते में दे दे। उसी भाषा को यहाँ पे लिखा गया है। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहा है कि ऋण की शर्तों से आप क्या समझते हैं? ब्याज दर, संपत्ति और कागजात की मांग, भुगतान के तरीके आदि को मिलाकर इन शब्दों का नाम दिया जाता है ऋण की शर्तों को। ठीक है, यानी कि ऋण आप कर्ज ले रहे हैं ना, तो उसमें क्या-क्या शर्तें होंगी, ऋण की शर्तें। तो ब्याज दर, क्या ब्याज लगेगा, है ना भाई, आप तो कुछ तो बढ़ा कर लोगे ना, उसको इंटरेस्ट बोलते हैं, ब्याज बोलते हैं। सौ रुपये का आप एक सौ दस रुपये वापस लोगे, ये दस रुपये क्या है, इंटरेस्ट है, ब्याज है। तो ब्याज दर कितना होगा, कितना संपत्ति है आपके पास, आपको हम देंगे, क्या गारंटी क्या है आपके पास, कागजात की मांग क्या क्या कागज़ उसमें लगने वाले हैं, तो भुगतान के तरीके आदि को मिलाकर, यहाँ पे आदि वर्ड इस्तेमाल कर दिया, इसमें और भी वर्ड आ सकते हैं, मिलाकर इन शब्दों का नाम दिया गया है ऋण की शर्तों से। आप औपचारिक ऋण क्या होता है आपको बताना है। बैंकों और सहकारी समितियों से लिए गए ऋण को औपचारिक ऋण कहा जाता है। अगर ऋण आप बैंक से ले रहे हो या सहकारी समिति से आप ले रहे हो तो उस ऋण को औपचारिक ऋण कहते हैं, ठीक है। बात समझ में आया कि नहीं? आप ऐसे याद कर लो, अगर ट्रिक अगर लगाना चाहोगे तो लगा लग जाएगा यहाँ पे औपचारिक यानी ऑफिशियल। ऑफिशियल कौन होता है? जो ऑफिस टाइप का लोग होते हैं तो वही तो ऑफिशियल होता है ना बाबू, जैसे बैंक हो गया या फिर समिति हो गया, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे अनऑफिशियल यानी अनौपचारिक ऋण किसे कहते हैं, तो व्यापारी से आप कोई भी दुकानदार से, कोई भी अपना मोहल्ले के दुकानदार से ले लियो, शाहूकार हो गया आपके मोहल्ले के लोग हैं, मालिक हो गया, मालिक एक हज़ार रुपये कर्जा दे दो, रिश्तेदार मामा से ले लियो आपने एक सौ रुपया, मित्र से ले लिया भाई दो सौ रुपया देना, ठीक है। ये सब जो ऋण क्या हो गया, अनौपचारिक हो गया। सिंपल है, आप लोग को यहीं से पता चल गया अनऑफिशियल कौन होता है भाई, जो आपके आस पड़ोस के लोग होते हैं, जो आपके रिश्तेदार होते हैं, जो आपके भाई बहन होते हैं, जो आपके फ्रेंड होते हैं, जो आपके मोहल्ले के जो मुखिया होगा, वो सब कौन होगा, ये सब अनौपचारिक होगा, अनऑफिशियल होगा। ऑफिशियल में क्या आता है, बैंक आ जाएगा, ठीक है, समिति सब आ जाएगा। तो यहाँ पे क्लियर है, आप इसको आसानी से समझ सकते हो, ठीक है। रटो, याद करो, लेकिन समझ कर करो मेरे भाई, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है मुद्रा देश के कल्याण में मदद कैसे करती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मुद्रा द्वारा किसी भी देश की राष्ट्रीय आय से प्रति व्यक्ति आय की माप होती है, इस तरह मुद्रा कल्याण में मदद करती है, है ना। तो कोई भी मुद्रा होता है तो जब हम राष्ट्रीय आय की गणना करते हैं तो उसमें मुद्रा का बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है ना, इसको याद रखिएगा आप लोग। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर दस में कह रहा है आपको मुद्रा के दोषों को बतावें, क्या उसकी बुराई है, क्या उसके दोष हैं, क्या उसके दुष्प्रभाव हैं। तो मुद्रा के दो प्रमुख दोष हैं, मुद्रा के मूल्य में अस्थिरता है, इसका मूल्य कभी बढ़ेगा कभी घटेगा, महंगाई कभी बढ़ जाती है कभी घट जाती है। प्रलोभन को बढ़ाता है, मुद्रा क्या है, लालच को बढ़ाता है। मुद्रा क्या करता है, लालच को बढ़ाता है, ठीक है, इसके दोष है गए। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर चला जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.